YouTube channel parikshasahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु, जैसे कि आपको पता ही है, हम KVS TGT library science की प्रिपरेशन कर रहे हैं। library_science के आपको क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। आपकी जो क्लासेज है वो कंटिन्यू चल रही है। आपको क्वेश्चन डेली कराए जा रहे हैं। जो आपके रिपीटेड क्वेश्चन है, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वही आपको अब क्लास मिल रही है, वही क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, जो बार-बार रिपीट हुए हैं। तो अब आपको एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर लोगे उतना बेस्ट आपके लिए होगा। चलिए, पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। पीडीएफ चैनल जो पीडीएफ है आपको वो टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए जिससे आपको पीडीएफ भी मिलती रहे। चलिए, आप टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट पेज है क्लास, क्लास है ये हमारे 25, क्लास 25 है, 25वीं आपकी क्लास है। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अब हम जो आपकी पहले जो क्लास हो चुकी है आप उन क्लास को भी करते रहिए। जो आपको पहले क्लास में क्वेश्चन करवाए जा चुके हैं आप उन क्लास को भी करते रहिए। जितनी ज़्यादा आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लोगे उतना अच्छा होगा आपके लिए, उतनी अच्छी आपकी प्रिपरेशन होगी। प्रैक्टिस जितनी करोगे उतना बेस्ट होगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is not an implication of fourth law of library science. Which of the following is not an implication of fourth law of library science? निम्नलिखित में से कौन पुस्तकालय विज्ञान के चतुर्थ सूत्र का निहितार्थ नहीं है? निम्नलिखित में से कौन पुस्तकालय विज्ञान के चतुर्थ सूत्र का निहितार्थ नहीं है? ऑप्शन ए आपका क्लासिफाइड अरेंजमेंट, वर्गीकृत व्यवस्था। Option B stack room guides, भंडार कक्ष संदर्शिका। ऑप्शन सी इशू मेथड, निर्गम विधि। Option D rural library services, ग्रामीण पुस्तकालय सेवाएं। तो बताइए इसमें आपसे पूछा गया जो क्वेश्चन है आपका, कौन सा आपका पुस्तकालय विज्ञान का जो चतुर्थ सूत्र यानी फोर्थ लॉ का इम्प्लीकेशन है। तो बताइए फोर्थ लॉ का इम्प्लीकेशन नहीं है, यानी जो तो आपका चौथा सूत्र है उसका जो निहितार्थ है वो नहीं है। तो निहितार्थ कौन सा नहीं है आपका? जो आपके ग्रामीण पुस्तकालय सेवाएं है वो आपके चतुर्थ सूत्र का चतुर्थ सूत्र का निहितार्थ नहीं है, यानी इम्प्लीकेशन नहीं है किसका, फोर्थ लॉ का। और जो बाकी के आपको तीन दिए गए, क्लासिफाइड अरेंजमेंट, क्लासिफाइड अरेंजमेंट वर्गीकृत व्यवस्था, देन आपका बी पे है स्टॉक रूम गाइड्स, तीसरे आपका इशू मेथड निर्गम विधि। ये तीनों के तीनों आपके क्या है, फोर्थ लॉ के इम्प्लीकेशन है, तीनों आपके फोर्थ लॉ के इम्प्लीकेशन है। फोर्थ लॉ के जो इम्प्लीकेशन है वो क्या आपका वर्गीकृत व्यवस्था, भंडार कक्ष संदर्शिका और निर्गम विधि, ये तीनों के तीनों आपके फोर्थ लॉ के इम्प्लीकेशन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number second. Question second है अब आपका five law of library science was first published in. Five law of library science was first published in. तो पुस्तकालय विज्ञान के पांच सिद्धांत प्रथम कब प्रकाशित हुए? पुस्तकालय विज्ञान के पांच सिद्धांत प्रथम कब प्रकाशित हुए? जो पुस्तकालय विज्ञान है आपकी library_science है, उनके जो फाइव लॉ यानी कि जो पांच लॉ है या फिर पांच सिद्धांत है वो पहली बार कब प्रकाशित हुए थे? ऑप्शन ए आपका 1928, 1928, ऑप्शन बी 1929, 1929, ऑप्शन सी 1931, 1931, ऑप्शन डी 1927, 1927। तो बताइए जो पुस्तकालय विज्ञान है उसके जो पांच सिद्धांत है वो कब प्रकाशित हुए थे? कब प्रकाशित हुए थे आपको बताने हैं। तो, तो पुस्तकालय विज्ञान है आपका, उसके जो पांच सिद्धांत थे वो पहली बार जो प्रकाशित हुए थे वो कब हुए थे? 1931, यानी कि 1931 में, 1931 में आपके पांच लॉ प्रकाशित हुए थे। पहली बार जो प्रकाशित हुए थे वो कब हुए थे? 1931। क्वेश्चन सेकंड आपका रिपीटेड क्वेश्चन सेकंड क्या आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है question number third. Question number third है आपका। क्वेश्चन थर्ड में पूछा गया according to which law of library science library grow and grow endlessly. According to which law of library science library grow and grow endlessly. पुस्तकालय विज्ञान के कौन से नियम के अनुसार यह कहा गया है पुस्तकालय बढ़ता है और अंतहीन बढ़ता है? पुस्तकालय विज्ञान के कौन से नियम के अनुसार यह कहा गया है पुस्तकालय बढ़ता है और अंतहीन बढ़ता है? ऑप्शन ए आपका ऑप्शन ए क्या होगा इसका? जो ऑप्शन है आपका क्वेश्चन थर्ड का सेकंड लॉ द्वितीय नियम, ऑप्शन बी थर्ड लॉ तृतीय नियम, ऑप्शन सी फोर्थ लॉ चतुर्थ नियम, ऑप्शन डी फिफ्थ लॉ पंचम नियम। तो जो पुस्तकालय विज्ञान है उसका कौन से नियम के अनुसार बताना है कि क्या कहा गया, जो पुस्तकालय बढ़ता है और अंतहीन तक बढ़ता है, यानी जो आपकी library है वो ग्रो करती है कब तक, एंडलेसली, यानी अंतहीन तक बढ़ती रहती है। तो ये जो है आपका कौन से लॉ में है, फिफ्थ लॉ में, पंचम नियम जो है आपका पांचवा जो नियम है, पांचवा, पंचम या फिर पांचवें नियम। तो कौन से नियम के अनुसार, पांचवा जो आपका नियम है उसके अनुसार। तो क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर्थ दिया गया है हमारा, which law of library science initiated by S R Ranganathan has been reinterpreted by O C L C research group as research group as develop the physical and technical infrastructure needed to deliver physical and digital material. Which law of library science initiated by S R Ranganathan has been reinterpreted by O C L C research group as develop the physical and technical infrastructure needed to deliver physical and digital material. तो पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा नियम जिसे एस आर रंगनाथन द्वारा प्रतिपादित किया गया था और O C L C research group द्वारा जिसका पुनर्निर्वाचन कर के रूप में किया गया। पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा नियम जिसे एस आर रंगनाथन द्वारा प्रतिपादित किया गया था और O C L C research group द्वारा जिसका पुनः निर्वाचन कर के रूप में किया गया, निर्वाचन कर के रूप में किया गया, किसके रूप में, करे के रूप में किया गया। ऑप्शन है आपका every reader is her book, every reader is her book. Option B books और books are for use. Option C save the time of the reader. Option D every book its reader. तो जो क्वेश्चन फोर्थ है आपका, इसका राइट आंसर क्या है आपका, बुक्स आर फॉर यूज। तो बुक्स क्वेश्चन फोर्थ का ऑप्शन बी राइट आंसर है, बुक्स आर फॉर यूज क्या है इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number fifth. Next question क्या दिया गया आपका, क्वेश्चन फिफ्थ आपका दिया गया है। क्वेश्चन फिफ्थ में पूछा गया according to doctor S R Ranganathan which one from following is, which following is the fourth law of library science according, यानी क्वेश्चन फिफ्थ में आपसे पूछा गया जो अकॉर्डिंग टू किसके according, doctor S R Ranganathan, which one from following is the fourth law of library science. Doctor S R Ranganathan के अनुसार पुस्तकालय विज्ञान का निम्न में से कौन सा चौथा नियम है? कौन सा चौथा नियम है? तो जो डॉक्टर एस आर रंगनाथन है, जो उनके अनुसार है, जो पुस्तकालय यानी library साइंस है, उनका कौन सा नियम है? तो किसके अनुसार आपसे पूछा गया है, जो रंगनाथन है आपके, उसके अनुसार पुस्तकालय यानी library साइंस का फोर्थ नियम आपको बताना है। ऑप्शन है आपका save the time of the reader, पाठक का समय बचाए। Option B books are for use, पुस्तकें उपयोग के लिए है। Option C library is heart of the institution, पुस्तकालय संस्था का हृदय होता है। Option D library is a growing organism, पुस्तकालय एक वर्धनशील संस्था है, पुस्तकालय एक वर्धनशील संस्था है। तो क्वेश्चन फिफ्थ का जो आपके डॉक्टर एस आर रंगनाथन है उनके अनुसार जो आपका library साइंस का जो चौथा नियम है, फोर्थ लॉ है, वो क्या होगा? Save the time of the reader, पाठक का समय बचाए। पाठक का क्या आपको समय बचाना है। तो क्वेश्चन फिफ्थ का ऑप्शन ए राइट आंसर है। क्वेश्चन फिफ्थ का ऑप्शन है क्या होगा इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया question number six. Question six अब आपका खुली प्रवेश प्रणाली पहली बार किसके द्वारा शुरू की गई थी? जो आपकी खुली यानी जो आपकी क्या जो खुली प्रवेश प्रणाली थी वो पहली बार यानी कि खुली प्रवेश प्रणाली पहली बार किसके द्वारा शुरू गई थी? तो शुरू की गई थी, शुरू की गई थी। तो बताइए किसके द्वारा शुरू की गई थी? जो क्या थी आपकी जो ओपन यानी कि खुली जो प्रवेश प्रणाली थी वो किसके द्वारा शुरू की गई थी? प्रथम बार यानी कि प्रथम बार जो जिसने शुरू किया था वो शुरू करने वाले कौन थे? ऑप्शन ए आपका state Lenin library, option B British museum, option C Boston public library, option D Bibliotheque Nationale. तो बताइए जो खुली प्रवेश प्रणाली थी वो प्रथम बार किसके द्वारा शुरू की गई थी? प्रथम बार किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो शुरू करने वाले कौन थे? British museum. तो ब्रिटिश म्यूजियम की त-, ब्रिटिश म्यूजियम ने प्रथम बार शुरू की थी। क्या जो खुली प्रवेश प्रणाली है आपकी वो प्रथम बार जो शुरू करने वाले थे वो कौन थे? ब्रिटिश म्यूजियम। तो क्वेश्चन सिक्स का ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, क्वेश्चन सेवन है अब आपका। क्वेश्चन सेवन में पूछा गया है the fifth law of library science is as follow. The fifth law of library science is as follow. पुस्तकालय विज्ञान का पांचवा नियम निम्न है। पुस्तकालय विज्ञान का पांचवा जो नियम है वो निम्न है। तो पांचवा नियम आपको बताना है किसका, जो पुस्तकालय विज्ञान है आपका library science है उसका फिफ्थ लॉ कौन सा है। ऑप्शन है आपका save the time of reader, पाठक का समय बचाए। Option B book are for use, पुस्तक के उपयोग के लिए है। Option C library is a growing organisation, पुस्तकालय एक वर्धनशील। Option D library is a growing organism, पुस्तकालय एक वर्धनशील संस्था है। तो जो आपका फोर्थ लॉ था वो क्या था आपका सेव, यानी फोर्थ लॉ पूछा गया था किसके अनुसार, फोर्थ लॉ आपका जो फोर्थ लॉ पूछा गया था, अभी आपने क्वेश्चन में देखा था फोर्थ लॉ किसके अनुसार, जो आपके डॉक्टर एस आर रंगनाथन है, एस आर रंगनाथन है, उनके अनुसार जो फोर्थ लॉ था वो कौन था आपका, पाठक का समय बचाए, save the time of reader. अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया पुस्तकालय विज्ञान का पांचवा नियम, तो पुस्तकालय विज्ञान का पांचवा नियम कौन सा होगा, library is a growing organism, library is a growing organism. तो पुस्तकालय क्या है आपका, एक वर्धनशील संस्था है। ये जो आपके पांच के पांच लो है आपको पता होनी चाहिए, क्वेश्चन में आपसे पूछ सकता है, कोई सा भी लो आपसे पूछा जा सकता है। तो लो से जो भी रिलेटेड क्वेश्चन आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जितने ये आपके लो है ये आपको पता होना चाहिए, सभी लो लो के बारे में जो भी नियम है आपका वो पता होना चाहिए। चलिए ये इम्पोर्टेंट आपका लो जो है आपका लो इम्पोर्टेंट है, कितने लो है आपके, ये सभी आपके इम्पोर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में पूछा गया which law of library science emphasised the library legislation, which law of library science emphasise the library legislation. पुस्तकालय अधिनियम की आवश्यकता पर पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा सूत्र नियम अधिक बल देता है।
पुस्तकालय अधिनियम की आवश्यकता पर पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा सूत्र नियम अधिक बल देता है? ऑप्शन ए आपका फोर्थ लॉ चतुर्थ नियम, ऑप्शन बी थर्ड लॉ तृतीय नियम, ऑप्शन सी सेकंड लॉ द्वितीय नियम, ऑप्शन डी फर्स्ट लॉ प्रथम नियम। तो बताइए जो पुस्तकालय अधिनियम है उसकी आवश्यकता पर जो पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा सूत्र या फिर कौन सा नियम क्या है अधिक बल देगा? तो कौन सा बल देगा? जो आपका सेकंड लॉ है, द्वितीय जो नियम होगा ये अधिक बल देगा। क्या देगा? अधिक बल देगा। क्वेश्चन एट का ऑप्शन सी क्या आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। library की अगर आपको किसी भी यानी जो आपकी क्लास चल रही है किसी भी क्लास की आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस टाइम पे आप जो आपके पास जो टाइम है वो बहुत कम है, जितनी ज़्यादा आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा, उतनी बेस्ट आपकी तैयारी होगी। तो जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर सकते हो क्वेश्चन की उतनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस कीजिए। जो आपने पहले जो क्लास कर ली है उन क्लास में जो क्वेश्चन आपको कराए गए हैं वे सभी क्लास आप दोबारा से कई कई बार आप उन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कीजिए। क्वेश्चन नाइन है आपका, विस्तार सेवाओं का आयोजन करके पुस्तकालय विज्ञान के कौन सा सूत्र को संतुष्ट किया जाता है? विस्तार सेवाओं का आयोजन करके पुस्तकालय विज्ञान के कौन सा सूत्र को संतुष्ट किया जाता है? ऑप्शन ए आपका फर्स्ट लॉ प्रथम नियम, ऑप्शन बी सेकंड लॉ द्वितीय नियम, ऑप्शन सी थर्ड लॉ तृतीय नियम, ऑप्शन डी फिफ्थ लॉ पांचवा नियम। तो बताइए विस्तार सेवाओं का आयोजन करके जो पुस्तकालय विज्ञान है यानी जो library साइंस है उसका कौन सा सूत्र को संतुष्ट किया जाता है? तो कौन से सूत्र को संतुष्ट किया जाता है? तो वो आपका सेकंड लॉ होगा, द्वितीय नियम को संतुष्ट किया जाता है। क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, सेकंड लॉ ये जो आपका द्वितीय नियम है इसको संतुष्ट किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन है। अब आपका क्वेश्चन टेन में पूछा गया है library विज्ञान का कौन सा सूत्र पुस्तकालयों के विकास से संबंधित है? library विज्ञान का कौन सा सूत्र जो है आपका पुस्तकालयों के विकास से क्या है संबंधित है? तो बताइए जो library साइंस का कौन सा रूल यानी कि को विच रूल जो है आपका library के डेवलपमेंट से क्या है रिलेटेड है, बिलोंग करता है। तो library विज्ञान का वो कौन सा सूत्र है जो पुस्तकालय के क्या जो विकास है उससे क्या करता है संबंधित करता है, बिलोंग करता है। ऑप्शन है आपका fourth law, option B second law, option C fourth, option C क्या आपका first law, option D fifth law.
तो बताइए वो आपको सूत्र बताना है, वो नियम बताना है जो जो आपकी लाइब्रेरीज को डेवलपमेंट को क्या करता है, संबंधित एसोसिएट करता है। तो क्वेश्चन टेन का ऑप्शन डी फिफ्थ लॉ यानी पांचवा नियम इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन टेन का ऑप्शन डी राइट आंसर है। क्वेश्चन टेन का ऑप्शन डी क्या आपका राइट आंसर है। ये क्वेश्चन आपका D S D triple S B में पूछा गया था। डी ट्रिपल एस बी में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन टेन आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन टेन आपका रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number eleven. Question number eleven आपका दिया गया according to which according to which law of library science library grow endlessly. According to which law of library science library grow endlessly, यानी ग्रंथालय विज्ञान का कौन सा सूत्र ग्रंथालय की असीम बढ़ोतरी दर्शाता है। ग्रंथालय विज्ञान का कौन सा सूत्र है जो ग्रंथालय की असीम क्या बढ़ोतरी दर्शाता है। ऑप्शन है आपका फिफ्थ लॉ पांचवा नियम, ऑप्शन बी सेकंड दूसरा, ऑप्शन सी थर्ड तीसरा, ऑप्शन डी फर्स्ट पहला। तो बताइए जो ग्रंथालय विज्ञान है उसका कौन सा सूत्र यानी कौन सा लॉ है आपका जो ग्रंथालय की असीम बढ़ोतरी दर्शाता है। तो क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन ए क्या होगा, फिफ्थ या पांचवा इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन ए फिफ्थ या पांचवा क्या होगा, इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व दिया गया है। क्वेश्चन ट्वेल्व में पूछा गया है five law of library science was first published in. Five law of library science was first published in. तो library_science के पांच कानून पहली बार प्रकाशित हुए थे। library_science के पांच कानून पहली बार प्रकाशित हुए थे। तो बताइए पांच नियम आपको बताने किसके, library_science के, library_science के आपको बताने हैं। पुस्तकालय विज्ञान के आपको पांच नियम जो आपके पहली बार कब प्रकाशित हुए थे। ऑप्शन है आपका, ये क्वेश्चन आपका इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन ट्वेल्व आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है, बार बार ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो रहा है। क्वेश्चन ट्वेल्व आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार आपको किसी न किसी एग्जाम में देखने को मिल रहा है। तो क्वेश्चन में पूछा गया आपका जो library_science है उसके जो पांच कानून है वो।
पहली बार जो प्रकाशित हुए थे वो कब प्रकाशित हुए थे? ऑप्शन ए 1925, 1925 में, ऑप्शन बी 1930, 1930, ऑप्शन सी 1931, 1931, ऑप्शन डी 1933, 1933। तो बताइए जो library साइंस है उसके जो पांच कानून है यानी पांच जो लॉ है वो पहली बार जो पब्लिश हुए थे वो कब हुए थे? तो पहली बार जब पब्लिश हुए थे कब हुए थे? 1931 में पहली बार प्रकाशित हुए थे। क्या जो आपके library यानी जो पुस्तकालय विज्ञान है, पुस्तकालय विज्ञान है आपका, उसके जो आपके पांच कानून थे, का-, पांच कानून या फिर पांच जो नियम थे, पांच नियम जो थे वो कब प्रकाशित हुए थे? 1931 में प्रथम बार यानी फर्स्ट टाइम प्रकाशित, यानी फर्स्ट बार कब, यानी कि 1931 में प्रकाशित हुए थे। क्वेश्चन 12 का ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 13। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका question 13, which law of library science emphasis on library working hours. Which law of library science emphasize on library working hours. पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा नियम पुस्तकालय के कार्य घंटों पर जोर देते हैं? तो पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा नियम है जो पुस्तकालय के कार्य घंटों पर क्या जोर देते हैं? ऑप्शन है आपका फर्स्ट लॉ, फर्स्ट लॉ पहला नियम, ऑप्शन बी सेकंड लॉ दूसरा नियम, ऑप्शन सी थर्ड लॉ तीसरा नियम, ऑप्शन डी फोर्थ लॉ चौथा नियम। तो बताइए जो पुस्तकालय विज्ञान है उसका कौन सा नियम है जो पुस्तकालय के कार्य घंटों पर क्या जोर देता है? तो क्वेश्चन 13 का ऑप्शन डी फोर्थ लॉ या चौथा नियम इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन 13 का ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन 13 का ऑप्शन डी क्या हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन 14 अब आपका असर्शन ए, असर्शन क्या आपका असर्शन में दिया गया indexing and abstracting services fulfil the fourth law of library science. Assertion है आपका indexing and abstracting services fulfil the fourth law of library science. Reason क्या होगा इसका? रीजन है these services serve as the substitute to the primary journals. These services serve as the substitute to the primary journals. अभिकथन है आपका, अभिकथन क्या दिया गया? अभिकथन में दिया गया अनुक्रमणीकरण तथा सारकरण सेवाएं पुस्तकालय विज्ञान के चतुर्थ सूत्र की पूर्ति करती है।
कर्मणीकरण तथा सारकरण जो सेवाएं है वो पुस्तकालय विज्ञान के चतुर्थ सूत्र की पूर्ति करती है। तर्क क्या होगा इसका? तर्क है आपका, ये सेवाएं प्राथमिक पत्रिकाओं के स्थानापन्न के रूप में कार्य करती है। ये सेवाएं प्राथमिक पत्रिकाओं के स्थानापन्न के रूप में क्या करती है? कार्य करती है। चलिए ऑप्शन देखते हैं अब हम, हम इसका ऑप्शन कौन कौन सा सही होगा। Question 14, A is true but R is false. A सत्य है परंतु आर असत्य है। Option B both A and R are false. A और आर दोनों असत्य है। Option C both A and R are true. A और आर, ए और आर क्या है? दोनों सत्य है। Option D A is false but R is true. A क्या है आपकी? असत्य है परंतु आर सत्य है। तो क्वेश्चन 14 का राइट आंसर क्या होगा आपका? Option A, A is true but R is false. A क्या आपकी सत्य है परंतु आर असत्य है। क्वेश्चन 14 का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन 15 में आपको दिया गया for fulfilling which law of library science we write class number on catalogue cards by pencil. For fulfilling which law of library science we write class number on catalogue cards by pencil. पुस्तकालय विज्ञान के किस सूत्र को संतुष्ट करते हुए हम सूची पत्रक पर वर्गांक पेंसिल से लिखते हैं? पुस्तकालय विज्ञान के किस सूत्र को संतुष्ट करते हुए हम सूची पत्रक पर वर्गांक पेंसिल से लिखते हैं? ऑप्शन ए आपका फर्स्ट लॉ प्रथम सूत्र, ऑप्शन बी सेकंड लॉ द्वितीय सूत्र, ऑप्शन सी थर्ड लॉ तृतीय सूत्र, ऑप्शन डी फिफ्थ लॉ पंचम सूत्र। तो क्वेश्चन 15 का राइट आंसर क्या होगा आपका? फिफ्थ लॉ पंचम सूत्र। क्वेश्चन 15 का ऑप्शन डी, क्वेश्चन 15 का ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। फिफ्थ लॉ पंचम सूत्र इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन 16 आपका दिया गया है। जो आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बताए जा रहे हैं वे आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, जो बार बार क्या आपके जो एग्जाम में रिपीट हुए, ज़्यादा बार जो एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं वे वो क्वेश्चन है जिसके जो चांसेस है वो आपके एग्जाम में आने की ज़्यादा चांसेस है कि यह एग्जाम में आएगा। तो क्वेश्चन 16 है अब आपका। क्वेश्चन 16 में पूछा गया which law of library science emphasizes on the weeding of unuseful books from the library. Which law of library science emphasizes on the weeding of unuseful books from the library. ग्रंथालय विज्ञान का कौन सा नियम अनुपयोगी पुस्तकों को ग्रंथालय से बाहर निकालने पर बल देता है? तो ग्रंथालय विज्ञान का कौन सा नियम अनुपयोगी पुस्तकों को ग्रंथालय से बाहर निकालने पर बल देता है? ऑप्शन ए आपका सेकंड लॉ द्वितीय नियम, ऑप्शन बी थर्ड लॉ तृतीय नियम, ऑप्शन सी फोर्थ लॉ चतुर्थ नियम, ऑप्शन डी फिफ्थ लॉ पंचम नियम। तो बताइए कौन सा नियम है जो आप जो library science है यानी ग्रंथालय विज्ञान है उसका कौन सा लॉ है जो क्या अनुपयोगी जो पुस्तक है वो अनुपयोगी पुस्तकों को library से क्या बाहर निकालने पर क्या देता है, बल देता है या फिर जोर देता है। तो कौन सा होगा वो? फिफ्थ लॉ यानी पंचम नियम है। क्वेश्चन 16 का ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है, फिफ्थ लॉ या पंचम नियम जोर देता है। ये क्वेश्चन आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार आपके किसी ना किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन बार बार आपके रिपीट हो रहा है। तो क्वेश्चन 16 का ऑप्शन सी, क्वेश्चन 16 का ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जितना ज़्यादा अब आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हो उतने ज़्यादा आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए। अब आपने जितना भी पढ़ा है उसे ही क्या आप रिवाइज करते रहिए। और आप जित जो क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं, जो आपको वीडियो मिल रही है, जो आपकी जो कंटिन्यू जो क्लास है डेली आपको वीडियो मिल रही है, उसमें जो क्वेश्चन कराए गए हैं और साथ साथ आपको पीडीएफ भी दी जा रही है, उन एक बार आप वीडियो देखिए, देन आप क्वेश्चन लगाइए अपना। फिर अगर आप कहीं पर क्वेश्चन का जवाब नहीं, यानी जो आपने एक बार वीडियो देखी फिर आपने पीडीएफ से क्वेश्चन किए, अगर आपके क्वेश्चन उसमें फिर देखो आप कितने क्वेश्चन सही यानी कर पा रहे हो। जब आपको पता चल जाए आप कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हो, जब तक आप सभी क्वेश्चन का यानी एक बार वीडियो देखने के बाद सभी क्वेश्चन का आप आंसर नहीं दे पा रहे, तो दोबारा से क्या आपको फिर से वीडियो देखनी है, तब तक आप इस तरह प्रैक्टिस करते रहिए जब तक क्या आपके जितने क्वेश्चन आपने वीडियो में देखे सभी का करेक्ट आंसर नहीं लगा पाते, तब तक क्या सभी क्वेश्चन इस तरह आप तैयार करिए कि आंसर देखते ही क्या आपको क्वेश्चन पढ़ा और साथ साथ क्या क्वेश्चन पढ़ते ही आपको पता चल गया कि इसका आंसर क्या होगा। इस तरह की आप तैयारी कीजिए। चलिए ये हमारा क्वेश्चन सेवनटीन, क्वेश्चन 17 आपका which law of library science emphasizes on the growth of children and adult. Which law of library science emphasizes on the growth of children and adult. पुस्तकालय विज्ञान के किस नियम में बाल एवं पीढ़ी के विकास पर बल दिया जाता है? तो जो पुस्तकालय विज्ञान है उसके किस नियम में बाल एवं पीढ़ी के विकास पर क्या बल दिया जाता है? ऑप्शन है आपका फर्स्ट लॉ प्रथम नियम, ऑप्शन बी सेकंड लॉ द्वितीय नियम, ऑप्शन सी फिफ्थ लॉ पंचम नियम, ऑप्शन डी थर्ड लॉ तृतीय नियम। तो क्वेश्चन 17 का आपका जो राइट आंसर होगा, क्वेश्चन 17 का राइट आंसर क्या आपका? क्वेश्चन 17 का फिफ्थ लॉ या पंचम नियम इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन 17 का ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन 18 में पूछा गया the fourth law of library sciences, पुस्तकालय विज्ञान का चतुर्थ सूत्र है। The fourth law of library sciences, जो पुस्तकालय विज्ञान है उसका जो चतुर्थ सूत्र है यानी फोर्थ जो लॉ है वो पूछा गया है। ऑप्शन है आपका बुक्स आर फॉर यूज, पुस्तकें उपयोग के लिए है। Option B save the time of the reader, पाठक के समय की बचत हो। Option C every book and its reader, प्रत्येक पुस्तक को उसका पाठक मिले। Option D every reader and his book, प्रत्येक पाठक को उसकी पुस्तक मिले, प्रत्येक जो पाठक है उसे क्या उसकी जो पुस्तक मिले। तो क्वेश्चन 18 का राइट आंसर क्या है आपका? जो क्वेश्चन 18 में पूछा गया था पुस्तकालय विज्ञान का चतुर्थ सूत्र है यानी फोर्थ लॉ आपसे पूछा गया था किसका? library साइंस का। तो जो library साइंस है उसका जो फोर्थ लॉ है वो क्या है? तो फोर्थ लॉ आपका है पाठक के समय की बचत हो यानी save the time of the reader. ये क्वेश्चन आप देख चुके हो, बार बार क्या आपका रिपीट हो रहा है क्वेश्चन 18। कभी इसमें पूछ लेते हैं क्या जो डॉक्टर एस आर रंगनाथन है, डॉक्टर एस आर आपके रंगानाथन है, उनके अनुसार आपसे पूछा गया था कि फोर्थ लॉ यानी चौथा नियम कौन सा होगा। तो चौथा नियम क्या था आपका? बुक्स आर फॉर यूज यानी पुस्तकें उपयोग के लिए है। चलिए क्वेश्चन 18 का आपका ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्वेश्चन 18 का ऑप्शन बी क्या आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन 18 तो डॉक्टर एस आर रंग, कभी इसमें क्या नाम देते हैं आपको? डॉक्टर एस आर रंगनाथन देते हैं, जिसके अनुसार पूछा जाता है डॉक्टर एस आर रंगनाथन के अनुसार जो पुस्तकालय विज्ञान है उसका चौथा नियम कौन सा था? तो चौथा नियम भी आपका कौन सा था? Save the time of the reader, यानी क्वेश्चन पूछने का जो तरीका है वो बार बार क्या आपका घुमा दिया जाता है कि क्वेश्चन कभी किस तरह आपको पूछा जाता है और कभी किस तरह। तो लेकिन जो आंसर क्या है आपका वो बार बार क्या है कि यानी save the time of the reader, पाठक के समय बचत हो, ये क्या आपका फोर्थ लॉ है। फोर्थ लॉ है किसका? library साइंस का, ये आपका फोर्थ लॉ है। क्वेश्चन 18 का ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन आपका बार बार क्या कर रहा है, रिपीट हो रहा है, बार बार आपसे पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 19।
क्वेश्चन 19 में पूछा गया है, अलमारियों तक की खुली पहुंच को पूरा करने में कौन योगदान देता है? अलमारियों तक की खुली पहुंच को पूरा करने में कौन योगदान देता है? ऑप्शन ए आपका तीसरा कानून थर्ड लॉ, ऑप्शन बी पहला कानून फर्स्ट लॉ, ऑप्शन सी दूसरा कानून सेकंड लॉ, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन डी क्या है? इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है जो अलमारियों तक की खुली, खुली जो पहुंच है उसको पूरा करने में कौन योगदान देता है। तो कौन योगदान देता है? तो इसमें जो योगदान देता है आपका थर्ड लॉ यानी तीसरा जो कानून है वो योगदान देता है। क्वेश्चन थर्ड लॉ क्या आपका योगदान देगा किसे? जो अलमारियों तक की जो खुली पहुंच है उसे पूरा करने में योगदान देगा कौन? जो आपका थर्ड लॉ होगा। तो क्वेश्चन 19 का ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन 20 में आपसे पूछा गया है सभी के लिए पुस्तकों का संस्करण भिन्न है। सभी के लिए जो पुस्तकों का जो संस्करण है वो क्या है? भिन्न है। ऑप्शन ए आपका दूसरा कानून, ऑप्शन ए दूसरा कानून है आपका, ऑप्शन बी तीसरा कानून, ऑप्शन सी पहला कानून, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए जो सभी के लिए जो पुस्तकों का जो संस्करण है वो भिन्न क्यों है? तो वो भिन्न है आपका दूसरा कानून, यानी कि दूसरे कानून में सभी के लिए जो पुस्तकों का जो संस्करण है वो भिन्न है। तो क्वेश्चन 20 का ऑप्शन ए राइट आंसर है, सेकंड लो इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 आपका दिया गया पुस्तकालय विज्ञान के किस कानून का निहितार्थ में पुस्तकालय भवन का स्थान है? पुस्तकालय विज्ञान के किस कानून का निहितार्थ में पुस्तकालय भवन का स्थान है? तो जो पुस्तकालय यानी जो library साइंस के वो कौन सा कानून है, कौन सा लॉ है जिसका निहितार्थ में जो पुस्तकालय भवन है उसका स्थान आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए पांचवा, ऑप्शन बी तीसरा, ऑप्शन सी पहला, ऑप्शन डी चौथा। तो क्वेश्चन 21 का पहला क्या आपका राइट आंसर होगा? क्वेश्चन 21 का ऑप्शन सी राइट आंसर है, पहला इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 आपका दिया गया किस वर्ष पुस्तकालय विज्ञान के पांच कानून प्रकाशित किए गए थे? किस वर्ष पुस्तकालय विज्ञान के पांच जो कानून थे वो प्रकाशित किए गए थे? ये क्वेश्चन भी आपका बार बार रिपीट हो रहा है। क्वेश्चन 22 क्या आपका बार बार रिपीट हो रहा है। तो बताइए कौन से वर्ष में जो पुस्तकालय विज्ञान था यानी library_science के पांच जो लो है वो प्रकाशित हुए थे, तो कब पब्लिश हुए थे? ऑप्शन ए 1925 1925, ऑप्शन बी 1930 1930, ऑप्शन सी 1931 1931, ऑप्शन डी 1933 तो 1933। तो बताइए किस वर्ष में प्रकाशित हुए थे? तो वो वर्ष कौन से आपका 1931। 1931 में आपके library_science के पांच कानून क्या थे, प्रकाशित हुए थे। तो five law of library science <coughs> sorry five law of library science ये आपसे पब्लिश्ड पूछा गया था। तो क्वेश्चन 22 का ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन 23 में दिया गया पठन सामग्री और कुशल संरक्षण का विशिष्ट संगठन निहितार्थ है। पठन सामग्री और कुशल संरक्षण का विशिष्ट संगठन निहितार्थ है। ऑप्शन ए पुस्तकालय विज्ञान का चतुर्थ नियम, ऑप्शन बी पुस्तकालय विज्ञान का तृतीय नियम, ऑप्शन सी पुस्तकालय विज्ञान का द्वितीय नियम, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो पठन जो सामग्री आपकी और कुशल संरक्षण का जो विशिष्ट संगठन निहितार्थ है, तो किसमें निहितार्थ है? ऑप्शन ए यानी पुस्तकालय विज्ञान का चतुर्थ नियम में। क्वेश्चन 23 का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा आपका? Question number 24। Question number 24 आपका दिया गया। क्वेश्चन 24 में पूछा गया है पुस्तक एक पुस्तकालय की खुली पहुंच प्रणाली में निर्देशित है। एक पुस्तकालय की, एक जो पुस्तकालय है आपकी उसकी खुली पहुंच जो प्रणाली है वो निर्दिष्ट है। ऑप्शन ए पुस्तकालय विज्ञान का प्रथम नियम, ऑप्शन बी पुस्तकालय विज्ञान का पांचवा नियम, ऑप्शन सी पुस्तकालय विज्ञान का दूसरा नियम, ऑप्शन डी पुस्तकालय विज्ञान का तीसरा नियम। तो कौन से नियम में निदृष्टि है? निदृष्ट है तो कौन सा वो नियम है? तो क्वेश्चन 24 का कौन सा नियम होगा? पुस्तकालय विज्ञान का तीसरा नियम। क्वेश्चन 24 का ऑप्शन डी।
क्वेश्चन 24 जो है इसका ऑप्शन डी क्या आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 25। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका क्वेश्चन नंबर 25 आपका दिया गया है, पुस्तकालय विकसित, पुस्तकालय विकसित होता है और अंतहीन विकसित होता है, है। तो बताइए जो पुस्तकालय जो है आपका विकसित होता है और अंतहीन विकसित होता है। ऑप्शन ए पुस्तकालय विज्ञान का प्रथम नियम, ऑप्शन बी पुस्तकालय विज्ञान का पांचवा नियम, ऑप्शन सी पुस्तकालय विज्ञान का चौथा नियम, ऑप्शन डी पुस्तकालय विज्ञान का नियम। ऑप्शन डी क्या आपका पुस्तकालय विज्ञान का नियम। तो क्वेश्चन 25 का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन जो 25 है आपका इसका राइट आंसर है पुस्तकालय विज्ञान का पांचवा नियम। क्वेश्चन 25 का ऑप्शन बी राइट आंसर है पुस्तकालय जो विकसित होता है वो अर और अंतहीन विकसित होता है, तो पुस्तकालय विज्ञान का पांचवा नियम। क्वेश्चन 25 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन 26 आपका दिया गया है, which law of library science advocates the weeding of unused material from the library. Which law of library science advocates the weeding of unused material from the library. पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा सूत्र पुस्तकालय में से अप्रयुक्त पदार्थों की छांटने की वकालत करता है? तो पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा सूत्र है जो पुस्तकालय में से अप्रयुक्त पदार्थों की छांटने की क्या करता है, वकालत करता है। ऑप्शन है आपका फर्स्ट लॉ प्रथम सूत्र, ऑप्शन बी फिफ्थ लॉ पंचम सूत्र, ऑप्शन सी थर्ड तीसरा, ऑप्शन डी फोर्थ यानी चौथा सूत्र, चौथा सूत्र और तीसरा सूत्र। तो क्वेश्चन 26 का क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर क्या होगा आपका? फिफ्थ लो पंचम सूत्र इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन 26 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन 27 में पूछा गया according to the first law location of the library should be. According to the first law location of the library should be. प्रथम नियम के अनुसार ग्रंथालय का स्थान निर्धारण में किया जाना चाहिए। प्रथम नियम के अनुसार ग्रंथालय का जो स्थान है वो निर्धारण में किया जाना चाहिए। ऑप्शन है आपका एट अ सेंट्रल प्लेस, बीच स्थान में। Option B at a remote place, सुदूर स्थान पर। Option C in a corner of the city, नगर के कोने में। Option D at inconvenient distance, सुविधाजनक दूरी पर। जो प्रथम नियम के जो अनुसार है ग्रंथालय का जो स्थान होगा वो निर्धारण डैश में किया जाना चाहिए। किस में किया जाना चाहिए? तो निर्धारण करना चाहिए बीच स्थान में, at a central place. Question 27 का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन 28 में पूछा गया five law of library science was first published in. जो पांच five law of library science was first published in, तो ग्रंथालय विज्ञान के पांच नियम में प्रकाशित किया गया है। जो ग्रंथालय विज्ञान है वो के पांच नियम जो है वो डैश में यानी कि कब प्रकाशित किए गए। ऑप्शन है आपका 1930 1930, option B 1931, option C 1948, option D 1925। तो जो प्रकाशित किए गए थे वो 1931 में किए गए थे। क्वेश्चन 28 आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका बार बार रिपीट हो रहा है। तो 1931 में, 1931 में आपके पांच जो नियम थे यानी फाइव जो लॉ है वो प्रकाशित किए गए थे। फाइव लॉ पब्लिश्ड हुए थे कब? 1931 में। क्वेश्चन 28 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 है अब आपका। क्वेश्चन 29 में पूछा गया है Which law of library science relates to growth of library? Which law of library science relates to growth of library? पुस्तकालय अध्यक्ष की समृद्धि हेतु पुस्तकालय विज्ञान से संबंधित नियम है। ऑप्शन ए फिफ्थ पांचवा, ऑप्शन बी फर्स्ट प्रथम, ऑप्शन सी थर्ड लॉ तृतीय सूत्र, ऑप्शन डी फोर्थ लॉ चतुर्थ सूत्र। तो पुस्तकालय अध्यक्ष की समृद्धि हेतु जो पुस्तकालय विज्ञान है डैश से संबंधित है। तो किससे संबंधित है? तो वो संबंधित आपका होगा फिफ्थ यानी पांचवें से संबंधित है। क्वेश्चन 29 का ऑप्शन ए राइट आंसर है। क्वेश्चन 29 का ऑप्शन ए क्या आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन 30 आपका दिया गया third law of library science is satisfied by.
Third law of library science is satisfied by. पुस्तकालय विज्ञान का तीसरा नियम इससे संतुष्ट होता है। जो पुस्तकालय विज्ञान है आपका library science है, उसका जो तीसरा नियम है थर्ड लॉ है वो इससे संतुष्ट होता है। ऑप्शन है आपका ओपन एक्सेस सिस्टम, खुली अधिगम प्रणाली। Option B G O C rates, उधन दर। Option C book acquisition policy, पुस्तक अभिग्रहण नीति। Option D closed access system, बंद अभिगम प्रणाली, बंद अभिगम प्रणाली। तो बताइए जो क्वेश्चन थर्टी आपका जो पुस्तकालय विज्ञान है library science है उसका जो थर्ड लॉ है वो सेटिस्फाइड होता है। तो किससे सेटिस्फाई होता है? तो वो सेटिस्फाई क्या होगा आपका? खुली अधिगम प्रणाली यानी ओपन एक्सेस प्रणाली से संतुष्ट होता है। क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया question number thirty one. Question thirty one है अब आपका। क्वेश्चन थर्टी वन में पूछा गया according to, according to fifth law of library science library is a growing dash. According to fifth law of library science library is a growing dash. पुस्तकालय विज्ञान के पांचवें पुस्तकालय एक वर्धनशील डैश है। पुस्तकालय विज्ञान के पांचवें पुस्तकालय एक वर्धनशील डैश है। ऑप्शन ए आपका ऑर्गेनिज्म जीव, ऑप्शन बी ऑर्गेनाइजेशन संगठन, ऑप्शन सी इंस्टीट्यूशन संस्था, ऑप्शन डी सेंटर केंद्र। तो जो क्वेश्चन थर्टी वन है इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑर्गेनाइज्म, ऑर्गेनिज्म यानी जीव क्या है इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थर्टी वन का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया question number thirty two. Question number अब हमारा थर्टी टू है, in which law of library science the concept of the concept of child adult growth has been discussed. In which law of library science the concept of child adult growth has been discussed. पुस्तकालय विज्ञान के किस सूत्र में बालक एवं युवा विकास का संकल्पना का विका-, विवेचन किया जा चुका है? तो बताइए जो पुस्तकालय विज्ञान के किस सूत्र में पूछा गया जो बालक एवं युवा विकास है उसका जो संकल्पना का जो विवेचन था वो किया जा चुका है। ऑप्शन ए थर्ड लॉ तृतीय सूत्र, ऑप्शन बी फर्स्ट लॉ प्रथम सूत्र, ऑप्शन सी फिफ्थ लॉ पंचम सूत्र, ऑप्शन डी सेकंड लॉ द्वितीय सूत्र। तो जो क्वेश्चन थर्टी टू है इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी फिफ्थ लॉ पंचम सूत्र क्या है इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थर्टी टू का ऑप्शन सी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है question number thirty three. Next question क्या आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है। क्वेश्चन थर्टी थ्री में पूछा गया है क्वेश्चन 33 अब आपका which law of the library science by doctor Ranganathan cover the words children, blind and the crippled, artisan, neo literates, farmers, factory workers and many more under the ambience of public library service. Which law of the library science initiated by Doctor Ranganathan covered the words children, blind and the crippled, artisan, neo-literates, farmers, factory workers and many more under the ambience of public library service. Doctor Ranganathan द्वारा प्रतिपादित पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा सूत्र है जो बच्चों, दृष्टिहीनों एवं अक्षमों, कारीगरों, नवसाक्षरों, किसानों, मील मजदूरों आदि को सार्वजनिक पुस्तकालय परिधि में लगाता है? तो डॉक्टर रंगनाथन द्वारा जो प्रतिपादित पुस्तकालय विज्ञान है उसका कौन सा सूत्र है जो क्या, जो बच्चों, दृष्टिहीनों एवं अक्षमों, कारीगरों, नवसाक्षरों, किसानों, मील मजदूरों, किसानों किसानों है ये आपका मील मजदूरों आदि को सार्वजनिक पुस्तकालय परिधि में लगाता है। ऑप्शन ए फिफ्थ लॉ पांचवा सूत्र, ऑप्शन बी सेकंड लॉ द्वितीय सूत्र, ऑप्शन सी फोर्थ लॉ चौथा सूत्र, option D fifth, option D क्या आपका फर्स्ट लॉ प्रथम सूत्र। तो क्वेश्चन 33 का कौन सा वो नियम है? तो क्वेश्चन 33 का राइट आंसर क्या है आपका? क्वेश्चन 33 का ऑप्शन बी सेकंड लॉ द्वितीय सूत्र इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन 33 का क्वेश्चन 33 का ऑप्शन बी क्या हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर 34। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका क्वेश्चन 34 है, पुस्तकालय विज्ञान के द्वितीय सूत्र का उप परिणाम है। जो पुस्तकालय विज्ञान है उसका जो द्वितीय सूत्र का उप परिणाम आपसे पूछा गया, किसका? library साइंस का सेकंड लॉ का उप परिणाम पूछा गया। तो ऑप्शन है आपका सभी के लिए पुस्तकें, ऑप्शन बी मुफ्त पुस्तक सेवा, ऑप्शन सी मुफ्त यानी फ्री क्या पुस्तकालय सेवा, ऑप्शन डी सभी जगह पुस्तक है। तो बताइए जो पुस्तकालय विज्ञान है उसका जो द्वितीय सूत्र का उप परिणाम है, तो उप परिणाम क्या है? सभी के लिए पुस्तकें। क्वेश्चन 34 का ऑप्शन ए, क्वेश्चन जो आपका 34 है इसका ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा आपका? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 35। क्वेश्चन नंबर 35 दिया गया है, पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा आधारभूत सत्र जोरदार तरीके से पुस्तकालय संग्रह के मुफ्त प्रयोग की वकालत करता है? पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा आधारभूत सत्र जोरदार तरीके से पुस्तकालय संग्रह के मुफ्त प्रयोग की वकालत करता है? ऑप्शन ए प्रथम सूत्र, ऑप्शन बी द्वितीय सूत्र, ऑप्शन सी तृतीय सूत्र, ऑप्शन डी चतुर्थ सूत्र। तो क्वेश्चन थर्टी फाइव का तृतीय सूत्र क्या होगा? यानी कि थर्ड लॉ इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थर्टी फाइव का ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया question number thirty six. Question number thirty six अब आपका पुस्तकालय विज्ञान के पांच नियम पुस्तक के प्रकाशक कौन है? पुस्तकालय विज्ञान के पांच नियम जो पुस्तक के प्रकाशक आपसे पूछे गए, किसके? जो आपके library science है उसके जो पांच नियम है, फाइव जो लो है, यानी कि जो पुस्तक बनी है उसके प्रकाशक कौन है? ऑप्शन ए कलकत्ता विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी भारतीय पुस्तकालय संगठन, ऑप्शन सी मद्रास पुस्तकालय संगठन, ऑप्शन डी मद्रास विश्वविद्यालय। तो क्वेश्चन थर्टी सिक्स का राइट आंसर क्या होगा आपका? मद्रास पुस्तकालय संगठन, मद्रास पुस्तकालय संगठन इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थर्टी सिक्स का ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। क्वेश्चन है आपका थर्टी सेवन, इसमें दिया गया corollary for second law of library sciences. Corollary for second law of library sciences, पुस्तकालय विज्ञान के द्वितीय सूत्र का उप साध्य है। जो पुस्तकालय विज्ञान है उसका जो द्वितीय सूत्र है उसका उप साध्य आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए आपका बुक्स फॉर ऑल, सभी के लिए पुस्तकें। Option B free book service, निःशुल्क पुस्तक सेवा। Option C free library services, निःशुल्क पुस्तकालय सेवा। ऑप्शन डी बुक्स एवरीवेयर, सभी जगह पुस्तकें। तो क्वेश्चन जो आपका थर्टी सेवन है इसका राइट आंसर क्या होगा? बुक्स फॉर ऑल, सभी के लिए पुस्तकें। क्वेश्चन थर्टी सेवन का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आप पीडीएफ के लिए यहाँ से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराई जा रही है। जो आपकी क्लासेस चल रही है उनकी आपको पीडीएफ शाम तक प्रोवाइड करवा दी जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया question number thirty eight. Question number thirty eight अब आपका क्वेश्चन थर्टी एट में पूछा गया मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को क्या आपको मिलान करना है, सुमेलित करना है। जो आपकी सूची फर्स्ट है, सूची सेकंड के साथ, यानी list first to list second का आपको क्या करना है, मैच करना है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन जो आपका थर्टी एट है, इसका पहला है आपका ऑब्लिगेशन ऑफ स्टेट। तो ऑब्लिगेशन ऑफ स्टेट क्या है आपकी सेकंड लो, द्वितीय लो बनेगा इसका। फिर आपका बी, बी पे आपको दिया गया सेल्फ अरे self arrangement catalogue, self arrangement and catalogue, इसका ऑप्शन, इसका क्या फोर्थ लो, ये क्या आपका फोर्थ लो यानी कि चौथा जो लो है आपका। फिर आपका open access and self, open access and self arrangement question जो हमारा सी है ये आपका है थर्ड लो, थर्ड लो। फिर है आपका डी, डी पर आपको दिया गया library लोकेशन आवर्स, पुस्तकालय स्थान, पुस्तकालय स्थान समय। तो ये कौन सा लो है आपका फर्स्ट लो। तो आपका जो सीक्वेंस बनता है वो क्या बनता है, सेकंड, फोर्थ, थर्ड और फर्स्ट, ये क्या आपका सीक्वेंस बनेगा। ये क्वेश्चन भी आपका इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें लो से यानी आपके लो दिए गए हैं। चलिए चार लो आपके बताए गए हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं अब हम नेक्स्ट पेज पर। इसके ऑप्शन कूट दिए गए हैं, कूट में से हमें आंसर लगाना है। तो पहला क्या आपका सेकंड, फोर्थ, थर्ड, फर्स्ट, यही क्या आपका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन थर्टी एट का ऑप्शन है क्या हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन थर्टी एट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा आपका, question number thirty nine. Question thirty nine में आपसे पूछा गया which law of library science restated with emphasis on information as a dynamic, continue and never ending. Which law of library science restated with emphasis on information as a dynamic, continue and never ending phenomena. तो जो ग्रंथालय विज्ञान का वह कौन सा सूत्र है जिसने सूचना पर पुनः जोर देते हुए कहा कि सूचना एक गतिशील, अविच्छिन्न और कभी ना खत्म होने वाला क्या है प्रसंग है। तो ग्रंथालय विज्ञान का वह कौन सा सूत्र है जिसने सूचना पर पुनः जोर देते हुए कहा कि सूचना एक गतिशील, अविच्छिन्न और कभी ना खत्म होने वाला प्रसंग है। ऑप्शन ए फिफ्थ लो पांचवा सूत्र, ऑप्शन बी फोर्थ लो चौथा सूत्र, ऑप्शन सी थर्ड लो तीसरा सूत्र, ऑप्शन डी सेकंड लो दूसरा सूत्र। तो क्वेश्चन थर्टी नाइन का ऑप्शन ए क्या है, फिफ्थ लो पांचवा सूत्र, इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थर्टी नाइन का ऑप्शन ए पांचवा सूत्र या फिर फिफ्थ लो इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी आपका दिया गया मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड आपकी दी गई है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड में दिया गया आपको पहला है आपका first law of library science, पुस्तकालय विज्ञान का प्रथम सूत्र। तो इसका क्या बनेगा आपका web access to web access to resources, संसाधनों के लिए वेब अधिगम। फिर आपका बी पर second law of library science, पुस्तकालय विज्ञान का द्वितीय सूत्र। इसका क्या बनता है आपका open access, open access initiative, मुक्त अधिगम पहल। फिर आपका सी पर third law of library science, पुस्तकालय विज्ञान का तृतीय सूत्र। ये क्या आपका search engine and subject gateways, search engine एवं विषय गेटवेज। फिर आपका फोर्थ यानी D fourth law of library science, पुस्तकालय विज्ञान का चतुर्थ सूत्र। तो वो कौन सा आपका रियल टाइम एक्सिस, वास्तविक समय अधिगम। तो इसका क्या बनता है आपका थर्ड, फोर्थ, सेकंड और फर्स्ट। ये क्या होगा इसका राइट होगा। चलिए देखते हैं कौन से ऑप्शन में आपको थर्ड, फोर्थ, सेकंड और फर्स्ट मिलता है। क्वेश्चन फोर्टी का थर्ड, फोर्थ, सेकंड, फर्स्ट आपका ऑप्शन ए में ही मिल गया। तो क्वेश्चन फोर्टी का ऑप्शन ए क्या आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन फोर्टी का ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था भाई बच्चों, क्वेश्चन फोर्टी आपका लास्ट क्वेश्चन था। टेलीग्राम चैनल के लिए आपको जो लिंक है टेलीग्राम चैनल का वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर आपको सभी जितने भी आपके क्लासेस चल रहे हैं उनकी पीडीएफ प्रोवाइड कराई जा रही है। शाम तक ही आपको क्या प्रोवा-, शाम तक ही आपको पीडीएफ भी मिल जाती है, जिससे आपकी जो प्रिपरेशन है और अच्छी तरीके से होगी। एक बार आप वीडियो देखें, देन आप पीडीएफ से अपने क्वेश्चन कीजिए। ये आपके लिए क्या है, बेस्ट तरीका है, जिससे आपकी जो प्रिपरेशन है, आपकी जो प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छी से हो सके। चलिए आपको क्लासेस कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं जो आपकी प्रिपरेशन कर रहे हैं library_science की, आप उनके पास वीडियो शेयर कीजिए जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू।